नवसकार दोस्तों इक बाद फिर से आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ हमारी इस नए वीडियो में दोस्तों दिल्ली बिधान सभाज़ चुनावों को लेकर आकाशानंद एक्टिव हो गए है इस समय की खबर ये आ रही कि आकाश आनंद को दिल्ली में पूरी तरीके से एक्टिव किया जाएगा फ्री हैंड दिया जाएगा जो वो चाहेंगे वही पार्टी करेगी हर्यारा नतीजों से बहुजन समाज पार्टी निराश नहीं है बलकि मोटिवेटिट लग रही है जिस तराके से उसे वोट मिले जिस तरीके से वो कई सीटों पर फाइट करती हुई दिखी ऐसी उमीद पार्टी के कई नेताओं को नहीं थी इसलिए बहुजन समाज पार्टी के तमाम नेता गदगद है बहुजन समाज पार्टी के इस तमाम समर्थक इसलिए भी खुश है क्योंकि उन्हें उम्मेज नहीं थी कि पार्टी इतना अच्छा परदर्शन करेगी अगर मैं आपको बताऊं तो असंद जो सीट है हरियाना के एक सीट है असंद है यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी को अठाईस हजार वोट मिले एक सीट है अटेली यहाँ पर पचपन हजार वोट मिले बहुजन समाज पार्टी को पचपन हजार वोट मिले है एक सीट है इं सीट है सोहना जहांपर बहुजन समाज पार्टी कोMore जो जो वोट मिला है बहुजन समाज पार्टी को इंसीटों पर बहुजन समार्टी के लोग कह रहे हैं हम हारे नहीं हार कर भी जीत गए हरियाना विधान सभा चुनाव की नतीजों के अगले दिन आपने देखा होगा दिल्ली में एक बहुत बड़ा कारिक्रम हुआ मानवर जी के महा परिनिर्मार दिवस के मौके पर बहन जी ने लोगों को संबोधित किया मोटिवेट किया कि करना है कमाल इस समय सारे कारकरताओं को एक्टिव कर दिया गया है वहीं हरियाना विधान सभा चुनाओ के बाद बहन जी ने एक बहुत बड़ा बयान दिया उन्होंने ये कहा कि भाईया जो हरियाना के जाट है न वो जातीवादी है यूपी के जाट और हरियाना के जाट क सोच में जमीन आसमान का अंतर है बीएसपी का जो वोट था आई एन एलडी को ट्रांसफर हो गया चौटाला परिवार से जुड़ा जाट समाज का वोट आपस में फूट होने के कारण भाजपा को मिल गया इस बार हरियाणा का चुनाव जाट और गैर जाट में बटकर रह गया बसपा को इससे काफी नुकसान हुआ है ये बहन जी ने कहा है अब बहन जी ने जिस तरीके से जाटों पर आरोप लगाया है और जिस तरीके से ये कहा कि बसपा का वोट तो आइनल्डी को ट्रांसफर हुआ लेकिन उनका नहीं हुआ तो ऐसे में अब माना जा रहा है कि इनेलों के साथ आगे गड़ बंधन चले ये कहना बहुत मुश्किल है याद करिए उत्तरपरदेश में जब समाजवादी पार्टी से गड़बंधन बहन जी ने किया था और जब गड़बंधन तूटा था तो इसके पीछे बहन जी ने यही बयान दिया था कि समाजवादी पार्टी का जो वोट है वो हमें ट्रांसफर नहीं हुआ लेकिन हमारा वोट उनको ट्रांसफर हो गया हाला कि 2019 के नतीजे जो थे वो बहुजन समाज पार्टी के लिए आप प्रत्याशित थे बेस्पी को तो 10 सीट मिली थी समाजवादी पार्टी को 5 ही तो समाजवादी पार्टी के लोग कह रहे थे बहिया ट्रांसफर कहा हुआ दस तो आप लेके चली गई कहां ट्रांसफर हुआ ऐसे ही हर्याणा के तमाम नेता भी अब यही कह रहे है कि कहां ट्रांसफर हुआ दलिद वोट बैंक ट्रांसफर अगर हुआ होता तो क्या INLD को सिर्फ दो सीटे मिलती तो इस मुद्दे पर बहुत चर्चा हो रही है हाला कि जो बहन जी के समर्थक है वो कह रहे हैं बहन जी ने जो कहा सही है अब बहन जी के बयानों का विश्रेशन करे तो उसे एक बात हो जाती है कि INLD बसपा का गड़बंधन आगे नहीं चलेगा इतना गंभीर आरुप लगाने के बाद भाईया गड़बंधन चलता वलता नहीं है हाला कि बहन जी के बयान के बाद जाट समाज में बहुत जादा नाराजगी देखी जा रही है और डर ये है कहीं ऐसा नहों कि उत्तर परदेश के जाट भी नाराज हो जाए लेकिन उनके समर्थक कह रहे हैं बहन जी ने जो कहा वो सही है बहन जी जो कह रही है सब सही है जाटो ने जब वोट नहीं दिया तो क्या कहें खरी खरी ना सुनाएं तो क्या कहें तो बहन जी के इस बयान का कोई समर्थन कर रहा है कोई विरोत कर रहा है बहरहाल राजनतिक विश्रशक यही कह रहे हैं कि भाईया आप यह जो गडबंधन है तूट जाएगा आगे इनमें गडबंधन हो उत मुश्किल है कहना और गडबंधन आगे चले भी तो चले क्यूं भाई जब वो ट्रांसफर नहीं हो रहा है तो ऐसी पार्टियों से गडबंधन करने से क्या फायदा अकेले ही चुनाव लड़िये अब तो बहुजन समाच पार्टी जो है सर्व जन बहुजन सब की बात कर रही है आपने प्रग्राम देखा था 9 अक्टूबर का प्रग्राम सतीशन मिश्रा जी महाँ पर थे सतीशन मिश्रा जी आनंद कुमार जी आकाश आनंज जी बहन कुमारी मायवती जी सब लोग मवजूद थे हमने तो मिश्रा जी पर सवाल भी किया कि मिश्रा जी की कितनी उपयोगता है तो लोगों ने कहा मिश्राजी को इसलिए पार्टी में रखा गया है जिसे ब्रामभणों का वोट भी पार्टी को मिले और कई लोग तो ये कह रहा है कि भईया मिश्राजी की वज़े से 2007 में हमें फाइदा मिला था दोस्तों आपको याद दिला दू कि उत्तर परदेश में अब विधान सभा का उपचुनाव होने जारा दस सीटों पर और ये जो उपचुनाव है ये सत्ता का सेमी फाइनल है अगर यहां हारे तो 2027 में मुश्किल हो जाएगी तो अब इन नतीजों से सबक लेते हुए महराष्ट दिली उत्तर परदेश में चुनाव जारकर्ण में विधान सभा का चुनाव यहां पर पार्टी को अच्छा प्रदर्शन करना पड़ेगा और लोग बड़ी आज से बड़ी उम्मीदों से बहुजन समाज पार्टी की तरफ देख रहे हैं कई लोगों की हिम्मत जो है कई लोगों की आखरी उम्मीद है बहुजन समाज पार्टी अब बोजन समाच पार्टी के नेताओं को भी ये Zम्मेदारी उठानी पड़ेगी दिन रात मेहनत करनी पड़ेगी काम करना पड़ेगा अगर सत्ता में आना है तो काम भी करना पड़ेगा भहिया काम नहीं करोगे तो फिर एक पार्टी ऐसे बन के रह जागी जिसे बहुत सारी पार्टीयां चल रही है बाबा साहे माननवर जी की विरासत को आगे बढ़ाना है तो सत्ता में आना पड़ेगा तभी उनका सपना उनका खुआप पूरा होगा तो दमदारी मजबूती से चुनाव लड़ना पड़ेगा भाशन अपनी जगे है धरातल पर आक्टिव होना अपनी जगे है तो दोस्तों कुल मिलाकर हरियाना में जो बहन जी ने गड़ बंदन किया था उसका अनुभा बहुत खटा रहा अब आने वाले विधान सबा चुनाव में वो किसी पार्टी से गड़ बंदन करेंगी नहीं करेंगी आपको क्या लगता है बसपा को किसी पार्टी से अब गड़ बंदन करना चाहिए अपनी पर्तिके लिए आप लोग जरूर दीजिए बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया